फिटनेस फ्रीक मलाइका अरोडा किसी ना किसी वज़े से लाइम लाइट में बनी रहती हैं वहीं बीते दिनों मलाइका अपने पैर पर लगी चोट को लेकर खूब सुर्खियों में रही सोशल मीडिया पर उनका एक वीडियो खूब वाइरल हुआ जहां अक्ट्रिस की थाई पर नीले रंग का एक बड़ा सा निशान देखने को मिला वहीं इस निशान को देखने के बाद यूजर्स ने कई तरह के सवाल भी उठाए लोगों का ये कहना था कि इस चोट को छुपाने की बज़ाए मलाइका इसे फलॉंट क्यों कर रही है हालां कि इस निशान को देखने के बाद सोशल मीडिया पर कई फैंस ने मलाइका का हालचाल भी पूछा था लेकिन अब मलाइका ने इन सवालों का जवाब दे दिया है हाल ही में बॉम्बे टाइम्स को दिये एक इंटरव्यू के दौरान मलाइका ने अपने इस चोट को लेकर बात की है उन्होंने कहा कि वो एक जगा बहुत बुरी तरह से गिर गई थी इस वज़े से उन्हें ये चोट लगी और ये निशान पढ़ गया इसमें छुपाने जैसी कोई बात नहीं है मलाइका ने आगे बताया कि वो ऐसा कुछ भी नहीं पहन सकती थी जो इस चोट को और बढ़ा दे इसलिए उन्हें इसे खुला छोड़ना पड़ा लोग गिरते हैं खुद को चोट लगाते हैं और फिर खुद को सम्भालते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं कुछ चोट निशान छोडते हैं और कुछ नहीं लेकिन यही लाइफ है आपको बता दे कि हाल ही में मलाइका को जियो वर्ल्ड प्लाजा लक्शरी मॉल के इवेंट में ब्लैक लुक में देखा गया था इस दोरान मलाइका काफी चियर करती नजर आई थी बहराल अगर मलाइका अरोरा की प्रिफेशनल लाइफ की बात की जाए तो वो फिल्मों से ज्यादा अब टीवी रियालिटी शोज में बतौर जज नजर आती है अब वो सोनी टीवी के पॉपुलर डान्स रियालिटी शोज जलक दिखला जाके नए सीजन में जज करती हुई दिखाई देने वाली है